एक जैसे आरोप के लिए डॉक्टर ratan lal को जेल और BJP की प्रवक्ता Nupur Sharma को फेयरवेल। ये बातें बताती हैं कि भारत में किस तरह से ब्राह्मणवाद काम करता है। यदि कोई अपराध या आरोप किसी दलित पर लग जाए तो उसको गिरफ्तार करने के लिए पूरा पुलिस अमला लग जाता है, जिस तरह से हमने डॉक्टर ratan lal के केस में देखा। ज्ञानवापी मस्जिद में जो विवादित चीज़ मिली थी, जिसको मस्जिद ने कहा कि ये फव्वारा है, लोग कहने लगे कि ये शिवलिंग है, उस पर एक टिप्पणी इतिहासकार के नाते डॉक्टर ratan lal ने की और उनको देर रात गिरफ्तार कर लिया गया। ज़बरदस्त पुलिस का पहरा हुआ, लेकिन पैगंबर मोहम्मद के बारे में BJP की प्रवक्ता Nupur Sharma ने जो बात कही वो आरोप दिख रहा है एक सेक्ट के खिलाफ। उन्होंने किस तरह से भड़काऊ बयानबाजी की, उसको अपमान करने की कोशिश की, लेकिन उसके बावजूद Nupur Sharma की गिरफ्तारी अभी तक नहीं हुई है। ये वीडियो जब आप देख रहे हैं तो आप इस बात को समझ लीजिए कि दलित पिछड़े यदि कोई बात कहते हैं तो उसके खिलाफ पूरा का पूरा हमला लग जाता है, लेकिन Nupur Sharma जैसे लोग जिनकी पार्टी नफरत की राजनीति करती है, जो नफरत की खेती करती है, मुसलमानों के खिलाफ हिंसा, नफरत, दंगे का माहौल बनाकर वोट बटोरती है और अपनी राजनीति कर रही है। सौ साल का पुराना उनका इतिहास है, यही करते हुए वो सत्ता के शिखर तक पहुंच गए हैं, वो उन पर कोई कार्रवाई नहीं कर रहे। जबकि Nupur Sharma के खिलाफ जबरदस्त जन आक्रोश, आप देखें कि भारत में अलग-अलग इलाकों में उनके खिलाफ प्रदर्शन हो रहे हैं। कानपुर में तो दंगे भड़क गए, उनकी वजह से बहुत ज़्यादा माहौल बिगाड़ने की कोशिश उन्होंने की है और ये एक कहें कि सबको पता है कि क्या हुआ है, उसके बावजूद उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। जब विदेशों से आवाज़ें उठने लगी, खासकर जो खाड़ी देश हैं, गल्फ कंट्रीज़ हैं, बहरीन, qatar, ओमान, दुबई, यहाँ से जब आवाज़ें उठी, इराक ने भी धमकी दिया, जॉर्डन ने भी कहा कि आपने गलत किया है, हम आपके खिलाफ एक्शन लेंगे। तमाम जो वहाँ पर स्टोर्स हैं वहाँ पर भारत के प्रोडक्ट्स को बैन कर दिया गया कि यहाँ पर हम इनको नहीं बेचेंगे, भारतीय कंपनी को के बहिष्कार की मांग उठी। मालदीव में तो ज़बरदस्त प्रदर्शन हो रहे हैं, वहाँ की संसद में Nupur Sharma के खिलाफ प्रस्ताव तक जो है वो पेश हुआ कि भारत की सत्ताधारी पार्टी की एक प्रवक्ता इस तरह की बयानबाजी कर रही है, पैगंबर मोहम्मद के बारे में अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल कर रही है, उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों ना हो। तमाम हमारे राजदूतों को वहां पर समन किया गया, उनकी पेशी हुई और उन्होंने बाकायदा माफी मांगी कि ये जो राय है ये फ्रिंज एलिमेंट की है, ये उपद्रवियों की राय है, भारत सरकार की ऑफिशियल राय नहीं है। इसको कहें कि इंटरनेशनल बेइज्जती। आपने वो एक अमेजन प्राइम पे आपने एक वीडियो देखा होगा पंचायत का, जिसमें वो गजब बेइज्जती कहता है, वैसे ही कुछ भारत की गजब बेइज्जती इंटरनेशनल लेवल पर हुई है। और BJP की प्रवक्ता, BJP सत्ताधारी पार्टी ने पूरी दुनिया में भारत का नाम डुबो दिया है। उनके खिलाफ जबरदस्त कहें कि Nupur Sharma के खिलाफ बयानबाजी हो रही है, विरोध, कड़ा विरोध जता रहे हैं। सिर्फ वो मेयरली शब्दों का नहीं है बल्कि वो एक्शंस भी ले रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हम फिल्में नहीं चलने देंगे, प्रोडक्ट्स को नहीं चलने देंगे। तो BJP वाले बार बार कहते हैं ना कि हिंदू जगाने आए हैं, ये इन लोगों ने इस बार अरबी लोगों को जगा दिया, अरब के जो लोग हैं उनको जगा दिया और उन्होंने तो एक्शन लेना शुरू कर दिया है। और बहुत ज़्यादा कड़े प्रतिबंध लगने के बाद BJP बैकफुट पर आई और Nupur Sharma को उन्होंने अपनी पार्टी से निकाल दिया। ये गजब की बात है कि आप देखें कि एक जो प्रवक्ता है वो वही लाइन दोहराई रही है जो उनकी पार्टी की ऑफिशियल लाइन है। उनके सारे नेता रैलियों में ये बातें बोलते हैं कि उन्होंने आक्रमणकारियों ने लूट लिया, ये तोड़ दिया, वो तोड़ दिया, ये मुसलमान ऐसे हैं, इनकी आबादी बढ़ जाएगी तो ये पूरे देश पे कब्जा कर लेंगे, ये सब जगह मस्जिद जो है इनको गिरा दिया जाएगा, अयोध्या झांकी है, मथुरा काशी बाकी है, और किस तरह की बयानबाजी उनके ऑफिशियल लोग करते हैं। और उसी बात को दोहराने के लिए उनकी एक जो प्रवक्ता है उसको ये कहें कि अपनी पार्टी की तो बात रख रही थी, क्योंकि उनकी पार्टी तो ऐसी ही बातें करती है, इसी तरह की बयानबाजी करती है और वही काम BJP के तमाम प्रवक्ता करते हैं। Nupur Sharma ने अपने उस कहें कि जो नफरत है मुसलमानों के खिलाफ उसमें और ज़्यादा जहर उगला और पैगंबर मोहम्मद पर भी उन्होंने अपमानजनक टिप्पणी की, जिसके खिलाफ ज़बरदस्त विरोध हो रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि उन पर कार्रवाई क्यों नहीं हुई, क्यों ऐसा हुआ कि ratan lal जो है उनको गिरफ्तार कर लिया गया। तो इसका सीधा सा जवाब ये है कि भारत में दलित आदिवासी पिछड़े हमेशा सत्ता के निशाने पर रहे हैं और खासकर जो मौजूदा हुक्मरान है वो दलित पिछड़े आदिवासी के समाज से आने वाले जो बुद्धिजीवी हैं, खासकर जो लेखक, पत्रकार, मीडिया पर्सनैलिटीज़ हैं, जो बोलते हैं सरकार पर सवालिया निशान खड़ा करते हैं, सही को सही और गलत को गलत कहते हैं, उनको निशाना बनाया जा रहा है, जबकि उनके लोग खुलेआम धमकी देते हैं, देश के गद्दारों को गोली मारो सालों को, इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करते हैं, बयानबाजी करते हैं, दंगे भड़काने का काम करते हैं। कपिल मिश्रा जैसे लोग किस तरह से दिल्ली दंगों में लिप्त थे, किस तरह से भड़का रहे थे लोगों को, लेकिन उनको गिरफ्तार नहीं किया गया, उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई। उसी तरह Nupur Sharma के खिलाफ कोई एक्शन पुलिस ने अभी तक नहीं लिया, जबकि मुंबई पुलिस में, दिल्ली पुलिस में अलग अलग जगह उनके खिलाफ शिकायतें दर्ज हुई हैं, एफ I R दर्ज हो चुकी है, लेकिन अभी तक उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई है, जो दिखाती है कि सत्ता कैसे अपने लोगों को बचाती है। और जो अंबेडकरवादी लोग हैं, फूलेवादी लोग हैं, जो आदिवासी तबके से, पिछड़े समाज से, दलित बैकग्राउंड से आते हैं, उनका शिकार करने के लिए लोग जाल बिछा के रखते हैं कि एक मौका मिल जाए, एक बात बता दें, कोई ऐसी चीज़ इनके मुंह से निकल जाए जिस पर इनको गिरफ्तार करके सलाखों के पीछे डाला जा सके। ये एक्शन दिखाता है dr ratan lal और Nupur Sharma के केस में। अब आप कहेंगे कि dr ratan lal ने भी तो अपमान किया था, कुछ हिंदू जो लोग हैं उन्होंने कहा कि शिवलिंग के बारे में आपत्तिजनक बात कही, जबकि dr ratan lal ने कहा था कि उन्होंने एक इतिहासकार के नाते उस पर अपनी टिप्पणी की है।
अब यहाँ आपको समझना होगा कि डॉक्टर ratan lal को जो जाति है, उनकी जो जाति है, उसको भारत का कानून, भारत की सरकारें, भारत के लोग कहते हैं कि वो हिंदू हैं, यानी वो उस परिभाषा में, कानून की परिभाषा में भारत सरकार की, वो हिंदू जाति उनको कहते हैं, लेकिन हिंदू धर्म उनको अछूत, नीच और तमाम तरीके की पाबंदियां रखने वाला, शूद्र, पैरों से निकले पैदा होने वाले लोग, इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करते हैं, जिनको पूरी की पूरी मुख्य धारा से अलग कर दिया गया, जिनके लोगों को संपत्ति हासिल करने का हक नहीं, जिनके पास धन एक-, एकत्रित करने का हक नहीं, जिनको पढ़ने लिखने का हक नहीं, सार्वजनिक तालाबों कुओं से पानी पीने का अधिकार नहीं, जिनकी महिलाओं के साथ तमाम तरह के दुर्व्यवहार इस देश में हुए हैं। नांगेली और देवदासी प्रथा को कैसे भूल सकते हैं? वो व्यक्ति जब उस धर्म के खिलाफ कुछ बोलता है तो वो उनका प्रतिरोध है, वो उनका गुस्सा है कि इस धर्म ने, इस धर्म के ग्रंथों ने, इस धर्म को मानने वाले लोगों ने हमारे साथ इतनी ज्यादती की है, हमारे साथ इतना बुरा किया है। तो वो जब उसके खिलाफ बोलता है तो वो एक उसका प्रतिरोध का, प्रतिकार का तरीका होता है। तो जिसको आप हिंदू कह रहे हैं, अगर वो इस बारे में कोई बात करता है तो आपको उसके गुस्से का सम्मान करना चाहिए, क्योंकि आपके धर्म ने उनके साथ बहुत ज़्यादा गलत किया है, आपकी धार्मिक किताबों ने उन्हें गुलाम बनाया है, आपके मनुवादी प्रपंचों ने उनका बहुत ज़्यादा नुकसान किया है। गांधी ने यहाँ एक बात कही थी जिसका जिक्र करना बहुत ज़रूरी है। गांधी ने एक बार कहा था, हालांकि वो वर्ण व्यवस्था के ज़बरदस्त कट्टर समर्थक थे और वर्ण व्यवस्था को बनाए रखने के लिए उन्होंने जान की बाजी लगा दी थी, जिसके बाद पूना पैक्ट हुआ और एक ऐतिहासिक गड़बड़ी हुई और हकमारी हुई बहुजनों की। अगर पूना पैक्ट होता तो आज हालात ऐसे नहीं होते। उसी गांधी ने एक बात कही थी कि जो दलित, शूद्र, अतिशूद्र, अछूत व्यक्ति यदि हिंदू धर्म के खिलाफ कोई बात करते हैं तो हमें उस आलोचना को स्वीकार करना चाहिए, क्योंकि इस धर्म ने वाकई उनके साथ बहुत बुरा किया है और अगर वो गुस्से में हमारा सिर भी फोड़ दें तब भी हमें स्वीकार कर लेना चाहिए, क्योंकि उनके साथ बहुत ज़्यादा ज्यादती हुई है। यानी जो पीड़ित है यदि वो अपने शोषण करने वाले के खिलाफ कुछ बोलता है तो उसको आ, इस तरह से नहीं देखना चाहिए कि अपमान हो गया, भावनाएं ठेस पहुंचा दी आपको, बल्कि इस तरह से देखना चाहिए कि जिसके साथ आपने गलत किया वो व्यक्ति वो क्या करेगा। जिसके साथ आप गलत करोगे तो वो आपको कुछ ना कुछ ऐसा ही कहेगा जिससे आपको तकलीफ पहुंचे या जिस पर सवालिया निशान लगे। यदि कोई व्यक्ति ऐसा करता है दलित, आदिवासी, पिछड़े समाज का, तो उसको आलोचना की दृष्टि से देखना चाहिए, ना कि अपमान और इन तरीकों से। दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे nupur sharma वो ब्राह्मण हैं, ब्राह्मण धर्म में उनका जो दर्जा है उन्होंने खुद को बहुत ऊंचा और बाकियों को नीचा बना के रखा है। हिंदू धर्म में उनका स्थान क्या है वर्ण व्यवस्था में वो आप सब जानते हैं। वो एक दूसरे धर्म पर टिप्पणी कर रही हैं, यानी इस्लाम पर, जिनका उनसे कोई लेना देना नहीं है, जिसकी वो पीड़ित नहीं रही हैं, जिसका आ, उनके रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कोई तकलीफ वो नहीं पहुंचा रहा है। जबकि हिंदू धर्म में आज भी देखेंगे तो दलितों के साथ कितनी ज़्यादतियाँ होती हैं, मूछें रखने पर मार देते हैं, वो घोड़ी चढ़ने पर मार देते हैं, इस तरह की खबरें लगातार आती हैं। उसके मुकाबले Nupur Sharma एक दूसरे धर्म के खिलाफ बयानबाजी करती हैं। तो इन दोनों में बुनियादी फर्क है। एक व्यक्ति पीड़ित है जो अपनी पीड़ा जाहिर कर रहा है और दूसरा व्यक्ति सामने वाले को अपमानित करने के लिए, उसको नीचा दिखाने के लिए, अपनी राजनीति करने के लिए, अपने जो हिंदू राष्ट्र के एजेंडे पर बढ़ के आगे काम करने की जो उनकी योजना है उस पर काम कर रहा है। तो इन दोनों चीजों में बुनियादी फर्क है, ये आपको समझना चाहिए। जब विदेशों में आवाज़ें उठी तो सरकार भी बैकफुट पर आ गई और जो लोग कहते थे कि आ, मुसलमानों के खिलाफ इस तरह की बयानबाजी करने वाले लोगों को मालाएं पहनाई जाती हैं, गो हत्या, आ, गो आ, वंश के नाम पर लिंचिंग करने वालों को जेल से बाहर छूटने पर मालाएं पहनाई जाती हैं, बलात्कारियों के फेवर में तिरंगा यात्राएं निकाली जाती हैं, उसी पार्टी ने अपनी एक प्रवक्ता को वही बात बोलने के लिए निलंबित कर दिया जो उनके ज़्यादातर लोग बोलते हैं, जिसकी वो राजनीति करते हैं। तो कुल मिलाकर जो विदेशों से दबाव आया, बाजार पर जो नुकसान पहुंचा, जो भारत के पूंजीपति लोग, कॉरपोरेट घराने उत्पादन की सामग्री, प्रोडक्ट्स अपने अरब देशों में भेजते हैं, वहां जब उनकी सेल गिरी तो नरेंद्र मोदी जी को उनके फ़ोन आए होंगे, उन्होंने कहा होगा आपके लोगों ने क्या कर दिया, बड़ा नुकसान हो जाएगा। और आपको याद रखना चाहिए कि अरब कंट्रियों में भारत के बहुत ज़्यादा लोग हैं, 50 लाख से भी ज़्यादा लोग वहाँ पर काम करते हैं, वो नौकरी पेशा वहाँ करते हैं, प्रोफेशनल लोग हैं, वहाँ रहते हैं। और ये रहने वाले ज़्यादातर लोग कौन हैं? ये सवर्ण लोग हैं, क्योंकि सवर्ण ज़्यादा प्रिविलेज थे, उनके पास पढ़ाई लिखाई के कमाने के ज़्यादा अच्छे मौके थे और वो वहाँ पहुँचे और उन्होंने उस प्रिविलेज का इस्तेमाल करते हुए अच्छी अच्छी पोजीशंस को हासिल किया। जबकि दलित, पिछड़े, आदिवासी बहुत बाद में पढ़ने लिखना शुरू किया और कुछ कुछ लोग उनके विदेश में पहुंचे। तो सबसे ज़्यादा सवर्ण आबादी इन गल्फ कंट्रियों में बसी हुई है। और अगर इन गल्फ कंट्रियों की तरफ से उनके सबसे बड़े जो उनके, जो उनके ईश्वर, जिनको अब वो पैगंबर मोहम्मद और उनके नाम से, अल्लाह के नाम से वो पुकारते हैं, यानी इस्लामिक जो सबसे बड़ा पद है उसकी तरफ अगर वो ऐसा उनको लगता है कि अपमान हुआ है और वो इन लोगों को वहाँ से भगा दे, ये कह दे कि जाइए आप उसी देश में जहाँ के लोग हमारे अल्लाह का अपमान कर रहे हैं, पैगंबर मोहम्मद के बारे में बुरा बोल रहे हैं, तो सोचिए क्या होगा। ये सब के सब वापस आ जाएंगे और वहाँ पर इनकी एंट्रीज को लेकर वो लोग रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं, तो बड़ा नुकसान हो सकता है। और खासकर इंटरनेशनल आप जगत में देखेंगे, गल्फ कंट्रीज, गल्फ कंट्रीज को अगर आप देखेंगे तो वहां से किस तरह की भारत भी लगातार अपने सामरिक चीज़ों को पूरा करता है, तेल वहां से खरीदता है और भी बहुत सारी ज़रूरत की जो चीज़ें हैं वो गल्फ कंट्रीज से आती हैं। तो इससे द्विपक्षीय समझौते और व्यापार पर भी बहुत बुरा असर पड़ सकता है। इंटरनेशनल छवि खराब हुई है भारत की, जो ये विश्व गुरु कहते हैं कि भारत विश्व गुरु है, हम हमारे जो लीडर हैं वो वर्ल्ड लीडर हैं, उनकी ही पार्टी ने किस तरह से हमारी इंटरनेशनल बेइज्जती कराई है, शर्मसार कर दिया 135 करोड़ देशवासियों को दुनिया के सामने हंसी का पात्र बना दिया। और अब हमारे राजदूत उनकी पेशी हो रही है, वो जा जा के माफ़ी मांग रहे हैं, रिटर्न डॉक्यूमेंट जारी कर रहे हैं, प्रेस रिलीज जारी कर रहे हैं, कह रहे हैं कि ये ऑफिशियल जो स्टैंड है भारत सरकार का वो नहीं है। BJP ने बाकायदा प्रेस रिलीज जारी करके कहा है कि भारत में सभी लोगों को अपना धर्म मानने, उसमें विश्वास करने की आज़ादी है और हम तमाम धर्मों का आदर सम्मान करते हैं और किसी भी धर्म को बड़ा छोटा नहीं मानते। ये BJP की ऑफिशियल जो है एक लेटर है, इसको आप माफ़ी वीर से जोड़ दें तो इसको एक माफ़ीनामा की तरह भी आप इसको देख सकते हैं कि BJP कैसे बैकफुट पर आई और गल्फ कंट्रियों की तरफ से, गल्फ जो देश है उनकी तरफ से जो दबाव बनाया गया उससे भारत सरकार BJP झुक गई और इनको इस Nupur Sharma को निकालना पड़ा। नवीन जिंदल जिन्होंने ट्वीट किया था BJP के नेता, उनको भी पार्टी से निकालना पड़ा। तो ये एक इंटरनेशनल प्रेशर की वजह से ऐसा हुआ है और इसको देखना चाहिए कि भारत में जो जाति की समस्या है, जातीय उत्पीड़न है, उसको भी अगर इंटरनेशनलाइज किया जाता है, दुनिया के सामने पहुंचाया जाता है और एक सॉलिडेरिटी बनाई जाती है, खासकर जो अलग अलग एथनिसिटी, रेस या फिर कलर या तमाम चीज़ों के जो पीड़ित लोग हैं उनके साथ अगर सॉलिडारिटी बनाई जाती है, इंटरनेशनल ग्रुप के प्रेशर ग्रुप की तरह काम किया जाता है, यूनाइटेड नेशंस या अलग अलग इंटरनेशनल फोरम पर भी कास्ट का मसला उठाया जाता है, तो वो जो दबाव आएगा उसका असर भी काफ़ी व्यापक हो सकता है। तो हमें इसे और सबक लेना चाहिए कि कैसे हम कास्ट एट्रोसिटी के मसलों को हम इंटरनेशनलाइज करें, दुनिया को बताएं कि भारत में जो जातिवादी लोग हैं वो दलितों के साथ कितनी दरिंदगी कर रहे हैं। इस बात को भी हमें पहुंचाना चाहिए, क्योंकि जब dr ratan lal जैसे लोग या फिर जो आनंद तेलतुंबड़े जैसे लोग हैं जो भी सरकार की आलोचना करते हैं, उस पर सवाल उठाते हैं, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने में इनको कुछ घंटे लगते हैं, पूरा का पूरा अमला लग जाता है, आधी रात में छापेमारी करते हैं और आतंकवादियों की तरह उनको उठा ले जाते हैं, पता भी नहीं चलता कहाँ है। dr ratan lal के केस में हमने ये देखा, जबकि जिन पर इतने संगीन आरोप लगते हैं उन लोगों को ये लोग किस तरह से सम्मानित करते हैं, मंच पर बुलाते हैं, मालाएं पहनाते हैं, वही हम Nupur Sharma के केस में भी देख रहे हैं। तो एक दलित और ब्राह्मण के साथ क्या भेदभाव होता है, क्या सरकार का रिस्पॉन्स होता है, क्या सरकार की एजेंसियां, पुलिस और बाकी जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज हैं उनका क्या रवैया होता है, वो dr ratan lal और Nupur Sharma के केस से आपको समझ लेना चाहिए कि भारत में ये जनेऊ लीला क्या चल रही है। इसी को dr ratan lal के शब्दों में कहें तो जनेऊ लीला है, जो जनेऊ पहनने वाले लोग हैं उनको बचा लिया जाता है और जो दलित आदिवासी पिछड़े समाज से आने वाले लोग हैं उनको शिकार बना लिया जाता है। आपका इस मसले पर क्या सोचना है, आपकी क्या राय है, वो कमेंट में ज़रूर लिखें। और मेरी आपसे अपील है कि आप भी अपना बोलते हुए लिखते हुए चीज़ों का ध्यान रखें और इन ऐसे मसलों में ना पड़ें कि आपको कानूनी दांव-पेंच का सामना करना पड़े, क्योंकि विरोधी लोग आपको परेशान करने के लिए बैठे हुए हैं, उन्हें मौका ना दीजिए। पढ़ाई लिखाई कीजिए, करियर बनाइए, अच्छी जगह पर जाइए और अपने समाज को mission pay back to society के तहत मदद कीजिए। ये इस समय की ज़रूरत है। आप अपनी राय कमेंट में लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरा नाम सुमित चौहान है और इस वीडियो स्टोरी में मेरी मदद कर रहे हैं मेरे सहयोगी मोहित और अजरा। अगले किसी वीडियो में मुलाकात होगी दोस्तों, तब तक आप देखते रहिए द न्यूज़ बीक।